देश भर में श्री कृष्ण जन्माश्टमी की धूम है धार्मिक मानताओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म भादरपद महीने की कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी और रोहिनी नक्षक्त्र में हुआ था श्री कृष्ण के जन्म के समय यानि आधी रात में जब पूजा की जाती है तो खीरे का विशेश महत्व होता है इस समय खासतोर पर डंठल वाले खीरे का इस्तिमाल किया जाता है पर क्या आप इसकी पीछे की वज़य जानते है भगवान के जन्म के बाद डंठल को खीरे से अलग कर दिया जाता है वो भी चांदी के सिक्के की मदद से यानि जन्माश्टमी पर खीरे को चांदी के सिक्के से काटा जाता है पर इसके पीछे की वज़य क्या है ये पूरी जानकारी हमें वाननसी के पंडित संजय उपाध्याय से मिली है पंडित जी इस बारे में क्या कहते हैं सुनिए दखिए भगवान श्री कृष्ण का जन्म खीरे से क्यों होता है यह बहुत रहश्यमय प्रश्ण है लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि खीरा जो है गर्भासैशे शंबंद रखता है खीरा में जलतत्य की मात्रा जैदा होती है इस वजह से भगवान लट्टू गोपाल का जन्म जो है खीरे से ही मनाया जाता और खीरा चड़ाने की विसेद प्रक्रिया है दरसल ऐसा माना जाता है कि जैसे शुरी कृष्ण के जन्म के बाद खीरे को डंठल से अलग कर दिया जाता है वैसे ही गर्भ से बाहर आने के बाद एक शिशु भी नाल से अलग होता है जन्माश्टमी पर खीरे को काटने का मतलब होता है कि बाल गुपाल को माता देवकी के कि गर्ब से अलग कर दिया गया है ओंज़ दंठल वाला खीरा होना चाहिए फींफोलों में इसलिए उसकी नुआ जैएँजा श्री कृष्ण का जन मुद्सव आधिरात को मनाया जाता है। इस दिन श्री कृष्ण के बाल रूप यानि लड़ु गोपाल की पूजा अर्चना की जाती है। श्री कृष्न जन्माश्टमी की पूजा के बाद कटे हुए खीरे को प्रिसाद के रूप में बाट दिया जाता है। तो इस बार श्री कृष्न जन्माश्टमी पर अगर आप से कोई पूछे कि इसकी क्या वज़ा है तो आप उन्हें इसके पीछे का कारण जरूर बताएं। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही विडियोज के लिए देखते रहें लोकले टीम.